एक वीडियो आ चुका है जैसा आप लोगों को पता है, तो नेक्स्ट वीडियो जो उसका नेक्स्ट पार्ट है उसमें हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं रिएक्टिविटी सीरीज़ के बारे में कुछ डिस्कस करेंगे और बाकी जो आपका चैप्टर है उसमें आगे बढ़ेंगे। तो हम लोगों ने जो डिस्कस कर लिया था वो था कि आपके जो मेटल्स हैं वो किस तरीके से आपकी रिएक्ट करती हैं आपकी वाटर के साथ। जो हम लोगों ने एयर के साथ रिएक्शन की थी दैट मीन्स ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन, तो मेटल ऑक्साइड बनता है और वो एल्कली होता है, दैट मीन्स बेसिक होता है इन नेचर। तो वो सब हम लोगों ने देख चुके हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो बात करने जा रहे हैं वाटर के साथ रिएक्शन में कुछ रिएक्शंस बची थी जो इंपॉर्टेंट थी मुझे लगी, ठीक है, तो वो मैं बता रहा हूँ और साथ में कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स बता रहा हूँ। ओके, तो देखिए केमिकल प्रॉपर्टीज मेटल्स की चल रही थी, उसमें देखिए एक आपकी रिएक्शन रह गई थी हॉट आयरन के साथ। हॉट आयरन किसके साथ रिएक्ट करता है? स्टीम के साथ रिएक्ट करता है, ठीक। और क्या बनाता है? आयरन का ऑक्साइड बनाता है। वो तो नॉर्मल सी बात है, मेटल ऑक्साइड बनेगा, ठीक। अच्छा जी, रिएक्शन देख लो, तीन Fe हैं, सॉलिड हैं, एच टू ओ वाटर है जो गैसेस फॉर्म में, दैट मीन्स स्टीम है। ओके, तो ये Fe3, देखो Fe3 हो गया, ठीक, और यहाँ पे O4 होगा, दैट मीन्स यहाँ पे फोर लिए जाएंगे, ठीक, फोर ऑक्सीजन हो गए, ठीक। अब H2 भी फोर होने चाहिए तो फोर एच टू निकल गया। तो देखो Fe3O4 oxygen iron का ऑक्साइड बन रहा है, आयरन ऑक्साइड। ये जो सेकंड थर्ड लिखे हैं ना, ये उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट्स होती हैं, ये आगे आएगी तो बताऊंगा, ठीक है। ऑक्सीडेशन स्टेट होती है उसके अकॉर्डिंग लिखा जाता है iron second oxide, iron third oxide. तो यहाँ पे जो आपकी ऑक्सीडेशन स्टेट्स मैंने दिखा रखी हैं। अच्छा, फोर हाइड्रोजन तो निकल गई गैस की फॉर्म में, ओके। उसका जो मैंने आपको टेस्ट बताया था वो तो आप कर ही सकते हो, ठीक। सोप वाटर से फॉर्म कर दो, आ, पास कर दो, ठीक, जो बबल्स आपके निकलेंगे वो पॉप साउंड देंगे। क्लियर इतनी बात? अच्छा जी, एक नोट मैंने यहाँ दिया है, एक मैंने नोट यहाँ दिया है। पहले देख लो ये वाला नोट कि रिएक्टिविटी क्या होती है मैग्नीशियम, एल्युमिनियम, जिंक और आयरन की, कौन पहले रिएक्ट करेगा कौन बाद में रिएक्ट करेगा, ठीक। तो मैग्नीशियम देखो यहाँ पे दिया reactivity decreasing order, arrow down है तो डिक्रीजिंग, डिक्रीजिंग ऑर्डर, ठीक। तो मैग्नीशियम की रिएक्टिविटी हाई होगी, उसके बाद होगी एल्युमिनियम की, उसके बाद जिंक, उसके बाद आयरन की। अगर मैं इस चीज़ को ऐसे लिखूं, अभी बताता हूं कैसे लिखूं, कि मैग्नीशियम है, ठीक, वो किसी भी चीज़ में अगर रिएक्शन करेगी एल्युमिनियम के साथ, ठीक है, एल्युमिनियम का कोई भी सॉल्ट वगैरह हो सकता है, तो ये इस चीज़ को डिस्प्लेस कर सकती है, हटा सकती है। मतलब समझो आ, कि चेयर्स हैं बहुत सारी, ठीक, तो उन चेयर्स में अगर बहुत सारे मंत्री बैठे हैं, पॉलिटिशियंस की बात करता हूँ, ठीक है, और वहाँ पे अचानक से सीएम आ जाए, सीएम आ जाएगा तो वो किसी को भी, अगर सारे उससे डाउन ग्रेडेड हैं मंत्री, ठीक है, पॉलिटिशियंस, तो वो उनमें से किसी भी मंत्री को हटा सकता है, मतलब वो ज़्यादा रिएक्टिव हुआ, ज़्यादा पावरफुल हुआ। और वहीं अगर बहुत सारे सीएम बैठे हों, ठीक, कोई भी चेयर खाली ना हो, वहाँ राष्ट्रपति आ जाए या फिर प्राइम मिनिस्टर आ जाए, ठीक है, तो वो किसी को भी हटा सकते हैं, लाइक वाली चीज़, ठीक है। तो मोर रिएक्टिव वो होगा जिसका ज़्यादा पावर होगी, ठीक। तो ये इसे डिस्प्लेस कर सकता है, ये तीनों को डिस्प्लेस कर सकता है, ये सिर्फ इन दोनों को डिस्प्लेस कर सकता है, बट एल्यूमिनियम मैग्नीशियम को डिस्प्लेस नहीं कर सकता, क्योंकि इसको रिएक्टिविटी सीरीज में डाउन प्लेस मिला हुआ है, ठीक है, अपर प्लेस नहीं है। तो हायर प्लेस जिसका होगा वो लोअर वाले को डिस्प्लेस कर सकता है। इतनी बात क्लियर है? ओके, देखो लेड, कॉपर, सिल्वर और गोल्ड, ठीक है, ये जो है ये आपके रिएक्ट नहीं करते हैं वाटर से। जैसे मैंने बताया था वहां पे सिल्वर और गोल्ड रिएक्ट नहीं करते हैं एयर से, वैसे यहाँ पे मैंने बता दिया कि वाटर से रिएक्ट नहीं करते हैं, ठीक। क्योंकि क्यों नहीं करते? क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन है, समझ लो इस चीज़ को, क्योंकि मैंने रिएक्टिविटी सीरीज के बारे में थोड़ा सा बता दिया। डिस्प्लेसमेंट ऑफ एनी मेटल जो होता है वो इस वजह से होता है, ये तो बता दिया रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग होता है कि कितनी ज़्यादा रिएक्टिव है वो लेस रिएक्टिव को डिस्प्लेस कर देगी, ठीक। अब समझो जो आपका हाइड्रोजन है वो रिएक्टिविटी सीरीज में, अभी बताऊंगा इसी में आएगी, इसी चैप्टर में है। रिएक्टिविटी सीरीज में हाइड्रोजन जो है वो अप प्लेस पे है, अपर प्लेस पे है कंपैरेटिव टू व्हाट, लेड, ठीक है, copper, silver and gold. Hydrogen इससे ऊपर होगा जिस वजह से ही वो इसे डिस्प्लेस नहीं कर सकता है, सिंपल सी बात है ये, ठीक है, जिस वजह से ही वो इसके साथ रिएक्ट नहीं कर पा रहा है। इतनी बात क्लियर हो गई, इतनी बात क्लियर हो गई ना, ठीक। अब इस चीज़ का स्क्रीनशॉट ले लो। ओके, तो स्टार्ट करते हैं रिएक्शन विद dilute acid. अब बात जो हम यहाँ पे करने जा रहे हैं कि dilute acid के साथ कैसे रिएक्शन करता है आपका कोई भी मेटल। ओके, तो मेटल जो है वो आपका क्या करेगा, according to reactivity series hydrogen को डिस्प्लेस वो नहीं कर सकता है, सिंपल सी बात है, बहुत सारी मेटल्स हैं, तो यहाँ पे अगर किसी में रिएक्शन नहीं हो रही है, इन जनरली जो चीज़ लिखी गई है उनके साथ रिएक्शन होती है, ठीक, मैक्सिमम के साथ रिएक्शन नहीं होगी। और दूसरी चीज़ रिएक्टिविटी सीरीज़ के अकॉर्डिंग आप उसे कर सकते हैं, ठीक। देखते हैं, मेटल है dilute acid के साथ। अच्छा, डाइल्यूट क्या होता है समझो, अगर इसमें मैंने थोड़ा सा एसिड ले लिया, प्योर एसिड मतलब कंसंट्रेटेड है, ठीक, डाइल्यूट कंसंट्रेटेड समझा रहा हूँ, तो प्योर फॉर्म में ले लिया, मतलब कंप्लीट उसमें एसिड ही एसिड है और कुछ है नहीं, कोई वाटर नहीं है, ठीक। अब डाइल्यूट करने का मतलब होता है कि आप क्या करेंगे, वाटर लेंगे, ठीक, यहाँ से कुछ अमाउंट में एसिड लेंगे, ड्रॉप्स में आप समझना, ड्रॉप वाइज ही डालते हैं, कभी ये चीज़ समझ लेना कि इसमें जो एक ग्लास रॉड होती है उसके सहारे हम लोग डालते जाते हैं, ठीक है, बूंद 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 डालेंगे और उसके बाद स्टिर करते रहते हैं, मतलब घुमाते रहते हैं, ठीक, इस बीकर में, ठीक, इस ग्लास रॉड से। क्योंकि क्या होता है, ये जो आपकी रिएक्शन होती है एक्सोथर्मिक होती है, बहुत ज़्यादा एक्सोथर्मिक होती है और साथ में इसमें हाइड्रोजन निकलने की वजह से इसमें ब्लास्ट हो सकता है, तो इसलिए इसे बहुत संभल के किया जाता है, ठीक। तो अगर गलती से भी आप कर रहे हैं तो प्लीज़ बहुत एहतियात बरतिएगा। अच्छा देखते हैं, यहाँ से आपने ये एसिड है जो कि कॉन्सेंट्रेटेड है, ठीक, यहाँ पे आप कुछ पॉइंट कुछ अमाउंट में आप डालते जाओ। सपोज करो इसमें आपने टेन एम एल डाला, टेन एम एल डाला और ये करीब फिफ्टी एम एल या हंड्रेड एम एल था, हंड्रेड एम एल वाटर में आपने ten M L H C L डाल दिया, ठीक। तो एच सी एल इसमें टेन एम एल आया और हंड्रेड एम एल वाटर था, तो अब जब ये मिक्स हो गया तो ये बहुत ज़्यादा डाइल्यूट हो गया, dilute acid आपका कहलाएगा और डाइल्यूट आपका डाइल्यूट एच सी एल बन जाएगा। इतनी बात क्लियर है? तो डाइल्यूट और कंसंट्रेटेड में यही फर्क होता है, कंसंट्रेटेड जो होता है वो प्योर होता है और जो डाइल्यूट होता है उसमें एडिशनल वाटर ऐड किया जाता है, जिस वजह से वो डाइल्यूट हो जाता है। इतनी बात क्लियर? ओके, देखो dilute acid लिया आप, यहाँ पे एसिड में दो टाइप के आप एसिड ले सकते हो, इन जनरल बता देता हूँ, एच सी एल ले सकते हो और एच टू एस ओ फोर, ठीक। एच सी एल से क्या बनेगा, यहाँ पर रिएक्शन बताइए, H two S O four से क्या बनेगा। देखो इस सल्फ्यूरिक एसिड इज यूज्ड, तो क्या बनेगा पहले यहाँ देख लो। dilute acid आपने एच सी एल अगर लिया है, यहाँ पे एच सी एल यूज किया है तो क्या बन रहा है, मेटल सॉल्ट बनेगा। मेटल सॉल्ट में यहाँ पे मेटल सल्फेट्स बनेंगे, यहाँ पे मेटल का क्लोराइड बनेगा। क्योंकि एच सी एल के पास सी एल है तो क्लोराइड बनेगा, और सल्फेट है यहाँ पे तो यहाँ मेटल सल्फेट्स बनेंगे। क्लियर? साथ में हाइड्रोजन गैस तो निकलेगी ही, ये हाइड्रोजन निकल गई, ऐसे वहाँ पे निकलेगी। तो आप इसे रिप्लेस भी कर सकते हो अगर रिएक्शन आपके पास आ जाए डायरेक्ट कि भाई बताओ आयरन के साथ आपका सल्फ्यूरिक एसिड की रिएक्शन कैसे होगी, आप सिंपल लिख सकते हो आयरन लिखना प्लस एच टू एस ओ फोर लिख देना, ठीक। तो आयरन का सल्फेट बना देना और हाइड्रोजन गैस निकाल देना, उसे बैलेंस कर लेना। तो जो बोल रहा हूँ उस चीज़ को समझो, आप फॉर्मूले याद करते जाओ, आप रिएक्शन आपको याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप इजीली रिएक्शन कर सकते हो अगर आपको कुछ नॉर्मल आपको रिएक्शंस याद हैं तो, ठीक है। चलो अब देखते हैं, टॉपिक पे आ जाते हैं। पहला एग्जाम्पल, ये सारे एग्जाम्पल्स हैं, ठीक। ये होता है एग्जाम्पल ग्रेशिया, ठीक। तो इसका मतलब होता है फॉर एग्जाम्पल, ईजी लिखते हैं, स्मॉल ईजी लिखते हैं, ये तो हमने लिख दिया, ठीक है, तो ईजी लिखते हैं। सोडियम लिया, एच सी एल लिया, तो सोडियम आपका किसके साथ रिएक्ट करेगा, सी एल के साथ करेगा ना, डिस्प्लेस कर देगा किसी हाइड्रोजन को, क्योंकि सोडियम मोस्ट रिएक्टिव मेटल्स में आता है। सोडियम, पोटेशियम, एल्यूमिनियम, ठीक है, आपका लिथियम, ये सारे सारे बहुत ज़्यादा रिएक्टिव में आते हैं। अच्छा जी, NaCl बन गया, सोडियम क्लोराइड बन गया, हाइड्रोजन गैस निकल गई। बैलेंस करने की बात है, देखो यहाँ पे आपका जो बनेगा हाइड्रोजन गैस निकलेगी दो, मैंने कहाँ से देखा, देखो नॉर्मल में तो सब में यहाँ दो रखा, दो रखा, दो रखा, काट सकते थे, क्यों नहीं काटा। देखो यहाँ पे जो हाइड्रोजन गैस निकली, हाइड्रोजन जो आपका मॉलिक्यूल है वो आपका दो हाइड्रोजन रखता है अपने अंदर, ठीक, जिस वजह से हमें दो हाइड्रोजन चाहिए। अब यहाँ पे दो हाइड्रोजन बनाने के लिए हमें दो HCl भी बनाने पड़े, क्योंकि देखो अलग अलग तो इसे लिख नहीं सकते, अलग अलग नहीं लिख सकते ना कि भाई दो हाइड्रोजन रखेंगे एक HCl दे देंगे, ऐसा नहीं हो सकता। तो इसलिए दो हाइड्रोजन रखे तो दो HCl भी हो गए, तो दो Cl हो गए, तो दो Cl यहाँ पे बैलेंस करने के लिए हमें यहाँ पे दो लिखना पड़ा, तो Na भी दो हो गए, जब Na दो हो गए तो यहाँ पे दो लिख दिया, बैलेंस हो गई। बैलेंसिंग भी रिकॉल कर लो इस वक्त ही, ठीक है। अब देखो मैग्नीशियम के साथ रिएक्शन, मैग्नीशियम की क्योंकि वैलेंसी ही आपको पता है दो होती है, तो मैग्नीशियम का क्लोराइड बन जाएगा, MgCl2 बन जाएगा, ठीक है। तो Mg की आपको पता है ना वैलेंसी, मैग्नीशियम की दो होती है, सोडियम की एक होती है, हाइड्रोजन की एक होती है, इस हिसाब से आपको बहुत सारी पता है। मैग्नीशियम क्लोराइड बन गया, हाइड्रोजन गैस निकल गई, इसमें आपको बैलेंस करने की जरूरत नहीं पड़ी, सिर्फ यहाँ पे दो लिख दिया, मैग्नीशियम आपको बैलेंस करने की जरूरत नहीं। एल्युमिनियम देख लो, एल्युमिनियम, ठीक, एल्युमिनियम सिक्स एच सी एल से रिएक्शन करेगा, टू है, A L C L three बनाता है, इंपॉर्टेंट है थोड़ी सी एल्युमिनियम की रिएक्शन में भी पूछ ली जाए। एल्युमिनियम क्लोराइड बनेगा, हाइड्रोजन गैस निकल जाएगी। लास्ट कॉपर HCl से रिएक्शन नहीं करता है तो नो रिएक्शन लिख दोगे अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि what will happen when copper is react reacted with any acid, dilute acid, H two S O four और सल्फ्यूरिक हाइड्रोक्लोरिक एसिड। क्लियर है? तो भाई देखो कॉपर है HCl से, ठीक, इतनी बात क्लियर। अब ये क्यों नहीं रिएक्शन होगी वो आपको बता ही चुका हूँ कि भाई उसका ऑर्डर नहीं है एक, इसके अकॉर्डिंग रिएक्टिविटी सीरीज में उसका लेस ऑर्डर आता है हाइड्रोजन से, तो हाइड्रोजन को डिस्प्लेस नहीं कर सकते, ठीक है। कोई भी लो लेवल का मंत्री, ठीक है, आ, क्या कहते हैं, सीएम को नहीं हटा सकता कि भाई तुम हटो हम बैठेंगे तुम्हारी कुर्सी पे, लाइक वाली चीज समझ आ गई। अच्छा जी, इतनी बात का स्क्रीनशॉट ले लो। हो सकता है साउंड प्रॉब्लम रहती है क्योंकि आजकल आसपास बहुत ज़्यादा घर बन रहे हैं और कहीं शादी होती है तो कोई डीजे लगा लेता है, पचास चीज़ें होती हैं, तो जिस वजह से आपके शॉर्ट वीडियोस भी आ सकते हैं, हो सकता है लंबा लंबे में कंबाइंड कर दूं, ठीक। और एक चीज़ पर्सनली मुझे किसी ने बोला था कि सर आप क्या कहते हैं आई कांटेक्ट नहीं अच्छे से कर पाते हो इसके साथ, कैमरे के साथ, ठीक है। तो रिस्पॉन्स में मैं सिर्फ ये बोलना चाहूँगा भाई देख, ठीक है, आप जो भी हो मुझे पता है, स्टार्टिंग जब होती है ना, ठीक, तो आप अपने आप से बात कर रहे होते हो, एक ऑब्जेक्ट से बात कर रहे हो, आप किसी की बात नहीं सुन रहे हो, आपके दिमाग में जो आ रहा है आपको बस बोलना है, आपको डिलीवर करना है, ठीक। तो स्टार्टिंग में सबको प्रॉब्लम होती है, मैं भी धीरे धीरे सीख रहा हूँ और बहुत हद तक मुझे पता है इंप्रूव करता जा रहा हूँ, ठीक है। तो मैं चाहूँगा कि आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और प्लीज़ शेयर ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप आए हैं मेरे चैनल पे तो आपको जो फ़ायदा हो रहा है, ठीक है, उसके लिए ही सही लाइक करके जाइए, शेयर करके जाइए, कमेंट करिए। एक और चीज़ मैं चाहता हूँ कि मैं आपसे डिस्कस करूँ, मैं आपके साथ एक घंटा बैठूँ, मैं आपके साथ चाहता हूँ कि हफ्ते या दो हफ्ते में एक टाइम डिसाइड कर लूँगा, तो इसलिए प्लीज़ कमेंट्स दीजिएगा कि आपकी क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं, आपको क्या लिखने में प्रॉब्लम आती है, किस तरीके की आपको प्रॉब्लम आती है, as a student what kind of problem you are facing with. Okay, मुझे प्लीज़ बताइए, ठीक। मैं बहुत खुश होऊंगा कि आपने मेरे साथ शेयर किया और मैं जहाँ तक पॉसिबल होगा मैं उन सारे कमेंट्स को लूँगा, उनके बारे में डिस्कशन करूँगा और आपकी सारी की सारी प्रॉब्लम शॉर्ट आउट कर दूंगा, ठीक है। तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाइए, वो सारा का सारा आपका है, उसे भर डालिए, ठीक है। तो डोंट वरी, ठीक, आपकी फिजिक्स केमिस्ट्री दोनों चल रही हैं, टेंथ आपका अच्छे से होगा, ठीक, उसके लिए चिंता मत करिए, ठीक है। तो जैसा होता है आगे या तो इसके कंटिन्यूएशन मिलेगा या तो आपको यहीं पे एंड हो जाएगा, ओके। अगर एंड हो जाता है तो प्लीज़ शेयर सब्सक्राइब, वो तो आपको पता ही है, okay. Thank you very much. Reaction with metals में जो हम लोग डिस्कस कर रहे थे उसमें हम लोगों ने जो बातें कर ली थी रिएक्टिविटी सीरीज़ के बारे में, कुछ कुछ डिस्कस कर लिया था। अभी जो इसके आगे में जो होगा उसमें हम लोग बात करेंगे रिएक्टिविटी सीरीज़ के बारे में, ओके। उससे पहले मैं चाहता हूँ कि आपने जो सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है, और हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ आपने जो रिएक्शंस देखी डाइल्यूट फॉर्म में, ठीक है, आप समझ लें कि नाइट्रिक एसिड के साथ वो रिएक्शंस क्यों नहीं हो सकती, या हो सकती है तो किस चीज़ के साथ हो सकती है रिएक्शन में, ठीक, जरा देखते हैं। तो रिएक्शन विद नाइट्रिक एसिड, अगर मैं आपसे बात करूं कि एच एन ओ थ्री जो होता है वो लगभग लगभग बहुत सारे मेटल्स को अपने अंदर डिसॉल्व कर सकता है, ठीक, जिस वजह से ही वो रिएक्ट नहीं करती हैं। अच्छा, अब जैसे आपको पता है गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, प्लेटिनम हो गया, ये वाली मेटल्स हैं जिन्हें एच एन ओ थ्री को प्रॉब्लम होती है, वो पूरी तरीके से डिसॉल्व नहीं कर पाता, ठीक। तो उसके लिए आता है एक्वारेजिया, जो अभी हम लोग डिस्कस करेंगे, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। अच्छा, पहले आप देख लो एच एन ओ थ्री के बारे में कि भाई H N O three is very strong acid, ठीक, इसलिए ये क्या करता है, ऑक्सीडाइज कर देता है, इवॉल्व जो होती है हाइड्रोजन गैस इनटू वाटर, किस चीज़ में ऑक्सीडाइज कर देता है, वाटर बना देता है, ठीक। तो भाई एच एन ओ थ्री अगर आप डाइल्यूट फॉर्म में भी ले रहे हो ना, तो मैक्सिमम जो रिएक्टिव मेटल्स है ना उनके साथ ये क्या करेगा, वाटर बना देगा, हाइड्रोजन जो इवॉल्व होगी, ठीक, इसलिए इनके साथ मैक्सिमम हम लोग रिएक्शन नहीं कराते हैं। लेकिन दो मेटल्स हैं, ठीक, जो आपके मतलब सिलेबस में भी दे रखी हैं, वो रिएक्ट कर जाती हैं बहुत ज़्यादा डाइल्यूटेड फॉर्म में अगर आपका एच एन ओ थ्री होता है, ठीक, उससे देखते हैं कैसे। मैग्नीशियम और मैग्नीज दो हैं जो रिएक्ट करती हैं वेरी डाइल्यूट एच एन ओ थ्री से, ठीक भाई। एच एन ओ थ्री आपको पता है नाइट्रिक एसिड का फॉर्मूला है। अच्छा देखो, मैग्नीशियम और मैग्नीज सेम प्रोसेस चलेगी, एक्वस फॉर्म में ले रखा है, ठीक है, यानी उसमें बहुत ज़्यादा अमाउंट में पानी है, वेरी डाइल्यूट लिखी रखा है, एच एन ओ थ्री लिया दोनों साइड में, नाइट्रेट इसका बन गया मैग्नीशियम नाइट्रेट, यहाँ manganese nitrate, okay, hydrogen gas निकल गई, इसमें भी निकल गई। इतनी बात क्लियर हो गई, सिंपल सी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एच एन ओ थ्री के साथ मेटल रिएक्ट करेगी, अगर एच एन ओ थ्री के साथ अच्छी मेटल रिएक्ट करती है तो भाई क्या होगा, हाइड्रोजन गैस चेंज हो जाएगी किसमें ऑक्सीडाइज हो जाएगी? वाटर में। तो इसलिए नहीं लेते रिएक्शन में, इसलिए दो से रिएक्शन करती है, मैग्नीशियम या मैग्नीज, तो उसका मैग्नीशियम नाइट्रेट या मैग्नीज नाइट्रेट बन जाता है और हाइड्रोजन गैस निकल जाती है इसमें, क्योंकि वेरी डाइल्यूटेड फॉर्म में है। अच्छा, एक्वारेजिया देख लो, उसके बाद ये क्लास एंड हो जाएगी। देखते हैं एक्वारेजिया जो बनता है कैसे बनता है कि भाई एक पार्ट में आप ले लो H N O three concentrated form में, कंसंट्रेटेड फॉर्म में, और तीन पार्ट ले लो कंसंट्रेटेड एच सी एल, मिला दो। नॉर्मल रिएक्शन नहीं कि मिला दिया आपने, आप नहीं मिला रहे हो, ठीक, आता है बना हुआ या फिर फ्रेशली बनाया जाता है, ठीक। तो भाई ये जो एक्वारेजिया बना, इसकी पावर कितनी है? ये प्लेटिनम तक को गला सकता है, ये आपकी सिल्वर और गोल्ड को भी गला सकता है, जो नॉर्मली आपके स्ट्रॉन्ग नाइट्रिक एसिड नहीं कर पाते हैं, ठीक। तो इसमें एच सी एल भी है, उसकी पावर है, और नाइट्रिक एसिड की भी पावर है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है, ठीक। तो it can dissolve all metals, A U, gold, platinum, P T, इनको भी ये डिसॉल्व कर सकता है, ठीक है। तो इतनी बात थी जो रह गई थी। Okay, thank you. Reactivity series के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे आगे।